जयाएं दोस्तों, मैं पेंदर कुमार, आप सभी का स्वागत करता हूँ, आप सभी का अपना चैनल वी के टुटरियल में, आज हम लोग पढ़ेंगे छारकन के भुगुल के बारे में, और इसे सम्मंधी ते सकेंड वीडियो है, इसे पहले हमने जो वीडियो एक बनाया है, उसको पहले देख लिजेगा, तभी इसको पढ़ने में आपको मज आएगा, और समझ में भी आएगा, इसमें देखेंगे दोस्तों कि सारे उनलाइनर प्रस्नों को देखेंगे, जो परिक्षा के दरिष्टी से इंपोर्टेंट हो सकते हैं, तो चलिए शुरू करते हैं, प जगर के अपिक्षा यहां पर गरम जादा रहती है, यानि टाटा नगर जो जमसेतपूर है, यह जार्खन का सबसे गरम इस्थान है, अगर वहीं पात करें दोस्तों कि पूरे जार्खन का उसात तापमान कीतना है, तो उसात तापमान जो है 25 डिग्री सिल्सियस है, जिसकी अपिक्षा देखें, तो जमसेतपूर में थोड़ा अधिक रखती है, अगला प्रसना है कि जार्खन में मानसुन की परवेश किती थी है, यह हो जाएगा आपका 10 जून, आपको पता होगा कि भारत में मानसुन का जो परवेश है, वो एक जून से स्टार्ट हो जाती है, ज लेकिन जार्खन आटे आटे तक देखें, तो दस दिन का समय लग जाता है, और दस जून को जार्खन का जो है, मानसुन का परवेश्ति थी माना जाता है, अगला प्रसना है कि जार्खन में सरवधिक ठंड योम वर्षा का इस्थान है, तो जार्खन में सरवधिक ठंड यो जार्कन का सबसे ठंड़ा जगह है और पूरे जार्कन में सबसे ज्यादा जो वर्षा होती है वो नेतरहाट में ही होती है अगला प्रस्ण है कि जार्कन में ओसत वार्षीक वर्षा दर है तो जार्कन में ओसत जो है वार्षीक वर्षा होती है 140 सेंटीमेटर है इसको भी शार्कन को इतने जलवाई परदेश में बिभग्त किया जाता है तो जैंटों a9 और छोड़ी एक बाता जाता है लेकिन पूश्वाद के रेपोर्ट इसको जो है ज intend ही जलवाई परदेश में बाटता गया तो तुटवड़ा से द्याण में रखिएगां क अंतरगत माना जाता है तो जो पलामु जीला है वो ब्रिष्ट छाया प्रदेश के अंतरगत माना जाता है क्योंकि इस छेत्र में देखें तो काफी वार्षा जो होती है कम होती है अब जीगरोफी पढ़ियेगा दोस्तों तो कि इसे ब्रिष्ट छाया प्रदेश कहा जाता है सब चीजों को थोड़ नहीं बता पा रहे हैं क्योंकि आप अगर देखें तो जो पहाड़ी इलाखा के जो पिछली इलाखा जो होती है जहां परवार्षा नहीं हो पाती है उसी ब्रिष चाया छेतर के अंतर गत्रा खा जाता है तो पलामु जो हमारे जार्खन मेरिया है यह बहुत कम वर्षा होती ह है और इसी चलते हमेशा आए सुखा गरस्त गोसीत होता है आगला प्रस्थन है कि राष्टी आप्ता प्रबंधन सस्थान यानि ए नाई डियम की अनुसार जार्खन की कितने जल्वाई परदेशों में भीभाजित है तो यहां पर अगर देखें तो एनाई डियम की रिपो एक हो जाएगा दक्षणी पूर्वी पठा यानि कि पूर्वी छेत्र को दो भागों मटागे कुत्री पूर्वी अवे खो जाएगा दक्षणी पूर्वी अवे खो जाएगा पच्मी पठा तो यह तीन परदेशों में डियम ने जार्खन की जल्वाई परदेश को विभा है तो थोड़ा इसको ध्यान में रहेगा को कि राल मीटि जो है.. जृhö भाल में विष में आप बहुत ज्यादा भागु और बहुत जाता है अगला प्रस्न है कि निर्माण परक्रिया के द्रिष्टी से जृहर खन की में कि तो निर्माण प्रक्रिया की दृष्टी से देखें तो यह हो जाएगा अपसिष्ट मीटी है अपसिष्ट यानि समझते होंगे दोस्तों कि कोई चीज जो अपसिष्ट जो होती है बचीवी चीज होती है उस टेप के हां पर मीटी है निर्माण परक्रिया के अधार पर इसको अफसिष्ट मीती में रखा गया है अगला है कि जारखन में वार्षा के जल से होने वाले मिर्दा परदन को कहा जाता है तो जारखन में वार्षा के जल से होने वाले जो मिर्दा का परदन हो जाता है यह हो जाता है चादरी कहा जाता है इसको भी थोड़ा ध्यार में रखेगा जैसे कि बहुत ज़्यादा वार्शा होती है То उप्री के जो मिटी होती है वो धीरे-धीरे परदी थोने लगती है, धीरे-धीरे धुआ-धुआ के नीचे जनी जाती है, तुस्रे मीटी को चाद्रे मीटी कहा जाता है आगला प्रस्न है कि ग्रीडी इस्थित पारसनात पहाडी किस पठारी परदेश का हिस्था है तो ग्रीडी का जो पारसनात पहाड़ी है वो बाय छोटा नागपूर परदेश के पठारी का इलाका है तियाद रखना है कौन सा परदेश तो बाय छोटा नागपूर का परदेश जो ग्रीडी का पारसनात पहाड़ी है इसमें रखा गया है इसको अगला है कि छोतरपूर मैदान तथा गड़वा उंच भूमी का किस प्रादेशी कूचावत की हिस्से है ते हो जाएगा उत्री बाय पठार का आप अगरे पूरे पठार को अगर पढ़े होंगे दोस्तों तब को अच्छे से पता होगा तो उत्री जो बाय पठार है इसके अंतरगत इसको रखा गया है अगला प्रस्न है कि राची पठार का उत्री हिस्सा किस नाम से जाना जाता है तो राची पठार का जो उत्री हिस्सा है वो मारवन परदेश के नाम से जाना जाता है अगला प्रस्ने की उत्री दामोदर यों दच्छनी दामोदर नदी घाटी का विभाजन करने वाली रेखा है तो यह हैं दोस्तों कुंटूर रेखा यह सब डायरेक्ट वन लाइनर है और वन लाइनर फोर्म में ही याद रखना पड़ेगा क्योंकि उत्री दामोदर और दच्छनी दामोदर नदी जो घाटी है उसका विभाजन करने वाली रेखा को कॉंटूर रेखा कहा जाता है अगला प्रस्ने की राजमाल पहाडी छेत्र में इस्थीत नुकिली पहाडियों को किस नाम से जाना जाता है तो तुरू आ, राजमहल के च्हेतर में जहांपर काली मीटी पाई जाती है पहःड़ों को डोंगरी रो तूंग जाता है वही चीजेयां है अग्ला है कि चाई बासा मैदान के पच्छमी च्हेतर में कीन वनों का विष्तार पाया जाता है तो यहाँ पर देखे तो चाई बसा के जो पच्छमी छेतर हैं तो यह आपको बहुत अच्छे से पता होगा कि यह सरंडा वन जो यहाँ प्रसीध है तो सरंडा वन की जो बिश्तार पाया जाता है चाई बसा के पच्छमी छेतरों में अगला है कि डालभूम, दल्मा और सरंडा, पुरहाट किस मैदानी उचावत छेतर में इस्थीत है, त्ये हो जाएगा चाइबसा मैदानी छेतर में उचावत में इस्थीत है अगला प्रस्न है कि जारकन की नदियों की प्रकृति है तो जारकन की नदियों की प्रवेति है यानि कि देखें दोस्तों तो प्रदीपी आप धूरे भारत देश में सबसे पुरानी पठार प्रदीपी पठार है और यहां कि नदियां नदियां है वो प्रदीपी है उतर भा आले 6 से बहाख हिरके आती है और आगी च्छारकन का सबसे कि गुशा जलबड़ परपाथ इसी नदी पर उधना चाहर इस फीट, इसको थोड़ा सध्यान में रखेगा इस सबसे उचा है कहां दोस्तों तो लाते हर जीला में पढ़ता है बुढ़ा जल परपात हुंडू जल परपात जो है ओकीस नदी पर है तो हुंडू जल परपात आपको पता होगा दोस्तों कि स्वाल रेखा नदी परिश्थित है जोनाची से ज्यादा दूर नहीं है 25-30 किलोमेंटर के दूरी पर है हुंडू जल परपात चुरू काफी दर्शनिय इस्तल है लोग यहां पर जाते हैं परपात में घूमने के लिए चलिए आगा बढ़ते हैं जो जहरकन की सकेंड जो है यह सबसे उच्छा जल परपात माना जाता है हुंडू जल परपात को अगला है कि राणू नदी पर इस्थीत जोनहा जल परपात का नौइंतन नाम क्या है तो राणू नदी पर जो जोनहा जल परपात है उसे गोतम धारा जल परपात भी कहा जाता है इसको याद में रखना है कि अगर यहां पर जोनहा जल परपात का जो नाम है दोस्तों वहां पर जोनहा उप्शन में न रहे गोतम धारा रहे तो इसको थोड़ा सा दिहार में र जल्परपाथ जो इसतीत है फो गाचि नदी पर है ऐसे दोनों जल्परपाथ में लोग गय थे दोस्तों पिकनी के іक When I पढ़ाई करते थे राची में उस टैम में तर दोनों जल परपात में घूमा हुआ हैं आप भी जाईएगा अच्छा जगह है घूमनें का आगे बढ़ते है घंगरा नदी पर इस्थीत रर्फिप है को का घंगरा नदी पर oxidation आपको याद है कि घोले में अगना न्दी पर निजल परकाथ तो तो गुमला नदी पर को इस्थीत है आग्ला परिस्थयद है कि chciaak में पूछा हुआ प्रस्थन है तो थोड़ा से ध्यान में रख सकते हैं कि हिर्णी जल पर पाथ जो है उपच्मी सिंभूम जिले में इस्थित है अगला है कि बल चोरा सुखल दरी जल पर पाथ इस्थित है तो बल चोरा और सुखल दरी जो जल पर पाथ है एक गड़वा जिले में इस्थित है अगला प्रस्ते हैं दोस्तों कि मोती जहरा जल परपात की इस नदी के तर्ट पर इस्थीत है तो मोती जहरा जल परपात जो हो जाएगा यह अजय नदी के तर्ट पर इस्थीत है ये सब ही ओन लाइनर ही है दूस्तों कहीं भी पढ़े है तो ओन लाइनर फ्रोम में ही डिरेक्ट इसको याद करना पढ़ेगा अब जैसे की सब्जेक्टिव लिखेगा चाहँ और कुछ जानेगा तो जल परपात को उद्गम कैसे होता है उसका क्या कारण होते हैं तो ये सब हचारी बाग में इस्थित सूरजकुल जल परपात का अधिक्तम तापमान है तो हचारी बाग में इस्थित जो सूरजकुल जल पर पात चुका अधिक्तम तापमानGHT ये इसको थोड़ा ध्यान में रख सेके कि भारत देश में सबसे गर्म जलकुंड जो है वह हजारी बाकी है इसलिए थोड़ा सब प्रसीद है और एक्जाम में कोश्चन बनने की संभावना ज्यादा रहता है अगला प्रस्फण है कि अगला प्रस्वाच है त्था रानी बहल्ब्र सब्लकुंड जो है वह इस्थान सब्सक्राइक हजारी बाक में घृट किस नदी पर सब्सक्राइब ये हो जाएगा आपका वट याद नहीं कि हजार connectivity कर नहीं कि अटीक है आगे बढ़ते difिदी आब क्या प्रभायु इस थीदय है एक सब्सक्राइओ का फीलीन हे सिर्फ फेजय आपके आपका आपका वाहिट व्लाइय औरहे सिर्म बर तो हैं उचाई है अक्छान से और समूद्र तल से दोरी है तीनों चीज को चीज को याद रखना है कि जार्खन के जलवाईुक परभाववित करने में इसका उचाहिया एंड are परभाम मोचा इंब्सक्राइब कि पृकट उक्षाहिय वाला इलगा वसा गारि तो जो गर्मी के महिने में जो काल बैसाकी की जो मेना होता है उसमें दिखें तो उसके प्रभाव से होने वाली जो तडित जंजावत वर्सा होती है दोस्तों यह हो जाता है नार्वेश्टर कहा जाता है तो याद रखना है कि काल बैसाकी के परवास होने वाली जो जंजायत वर्षा होता है उसे नारवेश्टर कहा जाता है आगला प्रस्न है कि कुल भारती वनु का कितना परतिसत जो है ज्ञारखन मेश्थीत है तो पुल भारती वनु का अगर देखे दोस्तों तो 3.4 परतिसत जो है हमारे ज्ञारखन मिश्थीत है यादि वन के दिरिष्टी से जो है हम लोग औसत से थोड़ा सा उपर है यानि कि यहाँ पर देखें तो थोड़ा सा हमारे हैं वन की बहुलता है और इसलिए थोड़ा सा आज सरकार इसमें और ध्यान दे रही है कि दाकि हम लोग 33 परतिसत जो बॉन के ओस्तन्र जो कि सीमा है उसको प्राप्त कर सके आगे बढ़ते हैं ज्ञारखन के कितना परतिसत छेत्र पर वन अच्छादित है तो यहां पर देखें तो 29.62 परतिसत यह दू होजार उनीस का ओनर्ड पर फड़ोबर आया है उसी क्याहार पर है 29 डश्मर बासर परतिसत हो ज्यारकन पर थे में अगला प्रस filter यानि निम्तम जो है वह आपका हो जाएगा जाम ताड़ा इसे पहले देवगर था लेकिन अभी नया रिपोट आया है उसमें जाम ताड़ा हो गया है तीन सब चीजों को थोड़ा सा अपडेट रहिएगा क्योंकि बुराने चीज़े आपको याद रज सकती हैं क्योंकि जो पहले से त्यारी कर रहे हैं लेकिन आपको नया चीजों से हमेशा अपडेट रहना पड़ेगा अगर प्रसन है कि जारखन में परतिसत की द्रीठी सारवधिक वन पाया जाते हैं तो अगर परतिसत की द्रीठी से वन की अगर बात करें दोस्तों तो यह हो जाएगा आपका लातेहर जीला लातेहर जो है परतिसत की द्रीठी से सारवधिक वन पाया जाता है लेकिन अगर पूछते हैं कि सारवधिक वन कहां पाया जाता है तो आप 15 सिंभुंभ क्यां जाता है क्या शित digestive बढ़ा जिला है इसलिए पर वह कर देखे तो छेटरफल भी जादा है और इसी चलते हैं पर थोड़ा बन की बहुलता भी है सरण्डा अगेरा बन जो आपका पच्मी सिंभूम में ही आता है लेकिन परतिसत के अधारपर यानी परतिसत की द्रीष्टी से अगर देखे तो सबसे जादा हो जाएगा आपका लाते हार जीला आगे बढ़ते हैं कि जहार कंड में परतिसत की द्रीष्टी से निम्तम वन पाया जाते हैं तो हो जाएगा जाम तागा जीला जो साइबर क्राइम के लिए प्रसीथ है जाम ताडा आगला प्रस्ण है कि पारिश्थित के संतूलन के लिए कितना परतिसत भुभाग पर वन का बिश्थार होना चाहिए तुई है जाएगा 33 परतिसत 33 परतिसत जो है दोस्तों एक उस्तन रखा गया है कि कम से कम प्राकरति को संतूलन बनाया रखने के लिए पूरे देश में चाहिए कोई भी राज्य हो देश हो 33 परतिसत वन जो है कि निर्धारित किया गया है कि होना चाहिए तो हम लोग काफी करीम है 29 दस्मलों 62 परतिसत में है यानि कि थोड़े से जैसे कि वन जन योजना अगर चल रहा है तो इन सब चीजे जना को माध्यम से वन को पुरत्साहन किया जा रहा है रोपने के लिपमेड़ पॉधों को तो इसे हम लोग प्राप्त कर सकते हैं आगे बढ़ते हैं जहारकन के किस जिले में सारवधिक सुरक्षित वनों का बिस्तार है तो हो जाएगा हजारी बाग जिले हजारी बाग जिले हैं दोस्तों जहां पर सुरक्षित वनों का सरवधिक जो है यह बिस्तार माना जाता है और सारवधिक वनों का बिस्तार हजारी बाग ही जिले में है सुरक्चित वनों का आगे बढ़ते हैं जहारखन के 21 जिले में सारवधिक अवरगी क्रीट वन का बिश्तार है तो सारवधिक अवरगी क्रीट वन का बिश्तार जो है आपका वो हो जाएगा साहेबल जिला में है तो इसको थोड़ा सा ध्यान में रख सकते हैं दोस्तों जैसे कि अगर अगर बात करें दोस्तों तो सुरक्षित वन में आपका हजारी बाग हो गया कि हजारी बाग में सहरोदिक जो है सुरक्षित बन रखेगा मतब प्रदःचित बन में चेह है कि पूरे बनु का देखिए लिए aron root 11 Eyes प्रतीसद जो है वो अपका सुरक्षित बनु का है कि उसी इतल था सबसे बड़ा अवर्गी क्रीद बन का छेत्र होता है अंगनी पूरे हम लोग जार्खनें बात करें तो मातर 33 वर्ग किलो मिटर में ही अवर्गी क्रीद बन है जिसमें से अपका साहिब प्रत्थन इस्थान पर आता है आगे बढ़ते हैं कि जार्खन की कितना परतिसद भूभाग पर अतिस अगनवन छेत्र पाया जाता है तो अतिस अगनवन छेत्र जो है वो पाया जाता है अगर देखे तो हो जाएगा तीन दसमलो 27 परतिसद भाग पर तो थोड़ा ध्यान में रखेगा कि जार्खन में कुल कितने परतिसद भूभाग पर अतिस अगनवन पाया जाते है और एक हो जाता है समान्य, समान्य जो होता है यानि खुला वन उसको का सकते हैं यानि खुला वन जो है वो 14.20 परतिसत भावों में पाया जाता है तो इसको थोड़ा ध्यार में का अती सघन कितना 3.27 इसके बाद जो होता है मध्यम सघन यानि 12.15 और खुला जो होता है वो 14.20 assistants and each other that small of 20 57 आगे बढ़ते हैं कि पुन पाती वननो का राजा कीस ब्रीज को कहते हैं कि तो साल्ब्रीज को पुन पाती वननों का राजा कहा जाता है साल ब्रीज जो ज्यानते हो in स coral ब्रीज सराई ब्रीज सक्व भन जो जहारखन का जो है आपका एंष्य की ब्रीज है आगला प्रस्थ है कि राज के कितने परतिसत भूबाग पर उष्णकटी बंदिए आद्र प्रॉंट पाथी वन पाये जाते हैं यह हो जाय का दोस्तों दोस्त दोस्त मलोग 66% इसको थोड़ा से ध्यान में रखेगा कि राज के कितने परतिशाथ भुबागपू उस्षनकटी बन लिए जो है आद्र प्रॉंट पार्थी वन पाया जाते हैं तो दो दस्मलों 66 पर 30 पर यह पाया जाते हैं आगला है कि जार्कन का राजकी ब्रीच है कि जार्कन का जो राजकी ब्रीच है जो प्रॉंट पार्थी वनों का राजा कहा जाता है हो है आपका साल ब्रीच है साल ब्रीच को इस्ठानिय भासा में कहते हैं को साल ब्रीच натाप हैं सरई ये सक्फवा कहते हैं तो सराई और सक्वा को जो है साल बिरीच को इस्थानी भासा में कहते हैं दोस्तों सराई सक्वा तो इसको थोड़ा सध्यान में रखिएगा क्योंकि जो है बड़ा बहुमूल्य पौधा होता है क्योंकि इसमें देखें तो इसके जो बीज होते हैं उसे तेल निकाला जाता है इसके फुल के जो प्रकृती फुजा सरहूल होता है इसके फूलों को किया जाता है संद्रीड होता है इससे बड़ा फरनीचर मजबूत रहता है से बनाया जाता है ऊज़ा तो काफी मेरे छेत्रों में पर्योग पाया जाता है आगे बढ़ते हैं कि जारखन के दो पर्मुख ब्रीच जिनका उपयोग फर्निचर के लिए किया जाता है वो जाएगा सीसम यम सागवन सीसम और सागवन जो होता है फरनीचर के लिए परयोग किया जाता है क्योंकि सीसम और सागवन जो होता है इसमें रेशा काफी होता है इसलिए जो लकड़ी में डिजाइन जो दिखते हैं लखडी का जो रेशा मतब जो उसमें रेघारी जो दिखाई देता है वो काफी चमकिदार होता है दोनों ब्रीचों में बहुत ज्यादा इसमें रेशा पाया जाता है इसे लिए इसको फरनिचर के द्रिष्टी से बहुत उपयोगी होता है आगे है कि किस ब्रिच का प्रयोग है पेटी निर्माण में किया जाता है यानि काटून जो बनता है दोज़तों यानि छोटे-छोटे आप सेव के जो काटून आते हैं अंगूर ओगेरा के जो काटून क्यों बनाया जाता है तो हो जाएगा सेमल एक सेमल का पाउधा होता है जिसमें फूल निकलता है लाल लाल बड़ा-बड़ा फूल होता है और उसमें देखे तो इसका जो फर होता है उसमें रूई निकलता है यह भी के पेड़ जो होते हैं काफी हलके होते हैं सुखने के ब अगला प्रस्न है कि कागज उद्योग में उप्योग होने वाला वन उत्पाद है तो यह हो जाएगा बांस बांस और घांस दो चीज़ें से कागज बनाया जाता है तो यहां पर घान में रखना है कि बाश जो है जो बाश भी एक घास के दृष्टी में ही रखा जाता है तो यह देखें तो कागज बनाने के लिए उपयोगी होता है अगला परस्थन है कि जहार खण की लाह की उतपादन में किस केड़े का परियूक किया जाता है तो लखबग एक लखबग कीड़ा होता है जो लाह उत्पादन के लिए सबसे उप्योगी कीड़ा माना जाता है तेसलिए इसका प्रयोग जार्खण में लाह उत्पादन में किया जाता है अगला प्रसन है कि जार्पन में लाहुत पादन के लिए किस ब्रीज का उप्योग किया जाता है तो यह हो जाएगा दोस्तों कुसू, बेर और पलास कुसूम का जो पेड़ होता है इसका जो फल जो आता है उसको लोग खाते भी है और उसे बीज से तेल भी निकाला जाता है तो कुसूम के पेड़ हो गया और बेर, बेर जो आप लोग खाते होंगे जो मार्केट में मिलती है बाईरी जीस को बोलते है तो बेर और इस जगा पलास, पलास का फूल जो है मारे राचकिय फूल है जो आपको पता होगा का जारकन का राचकिय जो फूल है वो कौन सा है तो पलास का फूल है तो वही पलास के पौधा में लाह का उत्पादन होता है सबसे ज़्यादा इसी में उत्पादन होता है आगे बढ़ते हैं ज्ञारकन में उत्पादित होने वाला सरोधिक लाह की प्रजाती है यह प्रजाती है बैसाखी लाह यानि कि बैसाखी लाह का उत्पादन जो है ज्ञारकन में सरोधिक होता है और सरोधिक उत्पादन के साथ यह उप्योगी भी होता है क्योंकि बहुत ज् आगे बढ़ते हैं कि बिड़ी निर्मार में किसवन का उत्पादगा उत्योग होता है जो अभी गहर्मी का धीन है दोस्तों तो अभी नए जो कोपले पौधे निकलते हैं तो नए कोपले पौधे जब हरी हो जाती है थोड़ा समझबूत हो जाती है यह जून का जो महिना होगा उसी में तेंदुपाता तोड़ा जाता है तोड़नेक बद इसको सुखा करके उसको बेंच दिया जाता है तो हमारे छेतर में सब जो है बहुलता से पाया जाता है और यहां पर देखे तो केंदुपाता अगे और जो उटपादन है तो होजाता है और जुण आसन और सहतूत के पेड़种 पर किया जाता है तो याद रहिएगा है तसरुथ उटपादन जो भारत प्रत्थम इस्थान रखता है और यहां पर दोनों को थोड़ा ध्यान में कि लाहक उत्पादम कुसुम बेर और प्रदूसीत नदी है कि आपको पता होगा कि दामदर नदी है वो सारवधीक जारखन की प्रदूसीत नदी माना जाता है तो याद रखेगा कि दामदर नदी जारखन के सबसे प्रदूसीत नदी है अगला है दामदर का उद्गम इस्थल है तो ए दिखे दोस्तों तो टूरी छोटा ना पूर तो याद अखे कि दामोदर नदी का उध्गम इस्तल है टूरी चन्दवा जगह जो लाते हर जीला में पढ़ता है वहीं किसे ए उध्गम का इस्तहल माना जाता है दामोदर नदी का तो इसको थोड़ा ध्यान में रखे गय आगला प्रस्न है कि गुम्रो और एरो किसकी सहायक नदी है तो गुम्रो और एरो जो है आपका ब्राह्मिली नदी का सहायक नदी है तो गुम्रो और एरो जो है वो ब्राह्मिली नदी का सहायक नदी है आगला प्रसन हें कि जार्खन की सबसे बड़ी याम लंबी नदी है जो आपका दामोदर नदी है जो बंगाल का सौक भी जाता है और इसी पर दीवी से परियोजना है जिस पर आठ बांध बनाएगये हैं और सबसे जड़ा बिदिली उत पादन का कारे इन ही इसे दिखें, तो चार मांधों में भ कारे चल रही है आलते हैं जहारखन के सा नदी में जाकर करको गिरते हैं अगला है कि स्वोड रेखा नदगी का उद्गम इस्थल है ती हो जाएगा नगडी रांची यानि रांची जिला के नगडी नामक जगह से स्वोड रेखा नदी निकलती है यहां पर देखे दोस्तों तो स्वोड रेखा पर्यूजना यहां पर चलती है जिसके अंतरगर जार ध्यान में रख्येगा चुछ मैं एंपॉर्टें्ट है और परिश्हा के दृष्णी ही बार-बार प्रस wait से बनते रहे हैं अगे बढ़ता है कि जर्फन और उडिशा की बीच सीमा निर्धारण प्राइध है ज़्रकन और उडिशा के सीमा के निधार में सहीक नदी जो हता है ओर वहला करकोई नदी याद emoc है कि दच्छनी कोयल नदी का उदगम इस्थल है कि वे तो दच्छनी कोयल नदी भी राची से निकलती है नगडी से याद रखे याद र UM Abd IQ रिख़ते हैं अगला प्रस्थ कि जार्कन के कि नदियों का मुहाना जो है हुगली से संबन्थित है तो ज далके अगर देखिए दुस्टों तो तो जो दामदर नदी है मयुराख्ची नदी bleb नदी इन जएक जियां ओजाकर के हुगली नदी में मिल जाती है यानि कि दामदर नदी पुछए का तो मरी हुगली की सहायक नदी है उसी प्रकमयुराख्ची नदी हो गया ब्राह्मनी नदी हो गया यह सौतांत रुप से बंगाल की खाड़ी में नहीं गिरती है बलकि यह हुगली नदी में जाकर के मिल जाती है अगला फ्रस्न है कि जारकंड से निकलने वाली वे परमुक नदिया जो अपना बिले गंगा में करती है तो जो सोन नदी है पुन-पुन और सक्री यह सभी नदियां अगर देखे दोश्तों तो आपका जो गढ़वा पलामु का इलाका है इस ठेतरे से बहतती है और यह देख जाती है अगला प्रस्न है कि जारफन की कीस नदी को बंगल का सौब कहते हैं आ ciao कि कि दिया हो जाएगा नामदर नदी को यह बहुत असान सब्दों में बहुत बार प्रोफशनल रिपीटेड है तो इस अभी को पता होता है पहले कहा जाता था लेकिन अब नहीं कहा जाता क्योंकि अब देखें दामोदन आठाठ बांध होना आए गया है तब से पानी को रोकाव जो है वो काफी तक हद तक हो चुका है इसे चलते पहले जब बां गंगाल का सौक कहा जाता तक बाढ़ भूत आता था लेकिन बांध होनने के कारण बाढ़ को नियंत्रित कर लिया गया है आगे बढ़ते हैं जारखन के साहब गंज में किस नदी पर टर्मिनल बनाया गया है तो यह हो जाएगा दोस्तों कि गंगा नदी पर जो है वो टर्म अगला प्रस्ण है कि जारखन की अधिकांस नदियों के द्वारा कि नदी नती लंब जल पर पात यह विसर्प और निर्माण के कारण है तो जारखन की जो अधिकांस नदियां है जो दोस्तों वो नती नल्म और जल पर पात विसर्प का निर्माण करती है क्योंकि नदियो हैं के अंगला प्रस्न है कि जार्खन में कुल कितनी नदी बेसिन श्थीत मैं efas our aunts didn't têm यानी कि बड़े-बड़ा नदीयों को अब देखे तो आच नदी बेसिन जार्खन में श्थीत है कि झाचन के किस नदी को खिरण ये वाहक कहा अगला प्रस्तन है कि दर्धा और भूरहर किसकी सहयक नदियां हैं ते हो जाएगा पुनपुन की सहयक नदियां हैं तो ध्यान में रख सकते हैं कि दर्धा और जो भूरहर है ये पुनपुन की सहयक नदियां हैं अगला प्रस्त दोस्तो जारकन की कोन सी नदी मार्ग बदलने हैं तो प्रसीद है ते हो जाएगा सक्री नदी जो सक्री नदी है जार्कन की जो मार्ग बदलने के लिए को ख्यात है यह जो है मार्ग बदलने के लिए प्रसीद है जार्कन की एक मात्र नदी जो है सक्री नदी है जो अपना मार्ग को परिवर्तित करती रहती है अगला प्रस्था है कि जार्खन से कितनी दोस्तों जार्खन से निकलने वाली प्रसीद नदी जो सराध यो पींड़ दान के लिए प्रसीद है तो यह हो जाएगा फल्गू नदी फल्गू नदी जो है जार्खन में सराद यानि जैसे कि कोई मर जाता है तो सराद कान किया जाता है पीन दान किया जाता है इसके लिए जो देखें तो जो फल्गू नदी है वो परसीद है अगला है कि वरंगा और अमानत किसकी सहाइक नदिया है तो जो वरंगा और अमानत है दोस्तों ये अपका हो जाएगा उत्री कोयल की सहाइक नदी है तो याद रह सकते हैं दोस्तों कि उत्री कोयल के जो सहाइक नदी हो जाएगा और जो औरंगा नदी है और अमानत नदी है आपको पता हुआ औरंगा नदी के खिनारे ही पलामों का किला इस्थित है और ये दोनों नदियां आगे जाकर के उत्री कोयल नदी में मिल जाती है अगला प्रस्थित है कि बुढा खाग जल परपात की इस नदी पर इस्थित है अगला प्रस्थित है कि पत्थ्रों और जैंति किस की सहाइक नदी है तो पत्रों और जयन्ती जो है अप का अजय नधी की सहयाइक नदी है तो इसको भी ध्यान में रखु सकते हैं है अगर अजय नदी की बात करें दोस्तों तो इसका जो उद्गम। प्रस्प न बनने की संभना जदा रहती है तो थोड़ा सा ध्यान में मैं ₹ रख सकती हैं जैसे नदी निकलती है झाल जैसे कि पुन-पुन नदी मत परदेश के पठार से निकलती है जो है तो जीदने भी नदियाँ है और मुहाना कहा बनाती है और कुछ-कुछ जो नदियां है उनकी सहाक नदियों का नाम याद रखना है कि यहां से बहुत ज़्याद़ प्रश्न पुछा जाता है कि कौन सी नदी किसकी सहाक नदी है तो इसको थोड़ा सध्यान में रहें कि जैसे के संख नदी वगरा भी थोड़ा याद रह सकते हैं दच्छिणी कोयल याद रह सकते है और जो small रेखा नदी important है आपका दामोदर नदी important है उत्री कोयल नदी important है महीवराक्ची तो लगभब नदियों का आप बांट करके उत्री नदिया दच्छणी नदिया पूर्वी नदिया और पक्छवी नदिया इस चारभागों बांट करके उसको याद कर लिजेगा थोड झाल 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 झाल